फ्रेंड्स, आपने कभी गर्मा गर्म तेल में इस तरीके से साबूदाना डालकर देखा है? इतनी शानदार रेसिपी बनती है कि आप इसे बनाए बगैर रह ही नहीं सकते। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं बनाना। वीडियो को एंड तक ध्यान से देखिएगा, आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू को छिल के धो लिया है। अब हमें लेना है ग्रेटर। ग्रेटर का जो बड़ा वाला भाग होता है ना, जिससे कि मोटे लच्छे निकलते हैं, बस इसे ही हम सभी आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। अगर आपके पास बड़ा वाला ग्रेटर नहीं है तो कोई बात नहीं, जो छोटा वाला ग्रेटर होता है उससे आप इससे ग्रेट कर सकते हो। एक ही वीडियो में दो शानदार रेसिपी मिलने वाली है। जैसे अभी नवरात्रा चल रहे हैं ना, तो उसके लिए आप बनाकर स्टोर कर सकते हो। और फ्रेंड्स, आलू और साबूदाना की रेसिपी आप महीने भर स्टोर कर सकते हो। आप इसे बिना व्रत के भी खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगती है। देखिए, एक आलू को मैंने ग्रेट कर लिया है। इसी तरह से सारे आलू को ग्रेट कर लेंगे। और ये देखिए, मैंने सारे आलूओं को इस तरह से ग्रेट कर लिया है। आप सभी को पता होगा कि आलू में बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है। अब हम इसे पानी में अच्छे से दो तीन बार धो लेंगे। दो तीन बार धोएंगे ना तो आलू में से सारा का सारा स्टार्च ख़त्म हो जाएगा। अभी आप देख सकते हैं पानी कितना गंदा सा दिख रहा है। अभी हमने इसे अच्छे से धो लिया है। देखिए, अभी इसमें बिल्कुल भी स्टार्च नहीं है और पानी भी बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है। मैंने छलनी में छान कर सारा पानी निकाल लिया है। अब हम लेंगे एक सूती कपड़ा। तो आप कोई भी टॉवल ले सकते हो या कोई भी सूती कपड़ा ले लीजिएगा। आलू के लच्छों को अच्छे से निचोड़ कर इस तरीके से फैला दीजिएगा। आलू में पानी नहीं होना चाहिए, तो हाथों पर थोड़ा सा प्रेशर देकर आप इसे निचोड़ दीजिएगा। इसी तरह हम सारे डाल देंगे। अब हम इसे अच्छे से फैला के सुखा देंगे। इसे हमें पंखे के नीचे सुखा देंगे कम से कम आधा घंटे के लिए। अब हमने यहाँ पे आधी कटोरी साबूदाना लिया है। ये मीडियम साइज वाला साबूदाना है। आप चाहे तो एक इससे बड़े साइज़ का आता है, अगर वो है आपके पास उसका भी यूज़ कर सकते हो। वैसे नॉर्मली ये साबूदाना हमारे घर में हमेशा ही मिलता है, ये व्रत में हमेशा यूज़ किया जाता है ये वाला साबूदाना। तो एक कढ़ाई में तेल रख दिया है। तेल हमारा अच्छा गर्म होना चाहिए। अब साबूदाना को इस तरीके से गर्मा गर्म तेल में डालना है। गर्मा गर्म तेल में साबूदाना आप डालेंगे ना तो आप देखेंगे कि थोड़ी देर में वो अपने साइज़ से बड़ा हो जाएगा।
अब छलनी से इस तरह से रोटेट करते रहना है, जिससे क्या होगा, साबूदाना अच्छे से फूलेगा। तो गैस का फ्लेम हमें यहाँ पर हाई रखना है। साबूदाना को पकने में आपको लगभग तीन से चार मिनट का समय लग जाएगा। बढ़िया से पक जाएगा तभी इसमें बढ़िया से क्रंच आएगा, नहीं तो ये दांत में चिपकता भी है अगर ये कच्चा रह गया तो। तो यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, बस अब हम इसे निकाल लेंगे। अब हम इसे टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। इसमें जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो ख़त्म हो जाएगा। इसका टेस्ट जैसे साबूदाना के पापड़ बनाते हैं ना, वैसा आता है। अपने साइज़ से डबल हो जाता है। एक बार में हमें बहुत ज़्यादा साबूदाना फ्राई नहीं करना है, जितना हमारी कढ़ाई में आसानी से आ जाए उतना ही डालिए। सभी साबूदाना को मैंने टिश्यू पेपर पर निकाल लिया है। अब जैसे जैसे ठंडा होगा ना, और भी ज़्यादा क्रंची हो जाएगा। अब हम इसी के साथ फ्राई करेंगे थोड़े से काजू और बादाम। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, लेकिन हमारी रेसिपी में इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है। बस मैंने छलनी में रखा और ये बिखरे नहीं, बस इसका थोड़ा सा हल्का सा कलर चेंज हो जाने तक आप इसे फ्राई कर लीजिए। देखिए हमारी काजू और बादाम का कलर सुनहरा हो गया है। बस हमें उतना ही फ्राई करना है। अब हम छलनी में दो तीन हरी मिर्च जिनको मैंने स्लाइस में काट लिया है और थोड़े से करी पत्ते भी डाल दिए हैं। इसको भी बढ़िया सा क्रंच आ जाए तो इसको भी निकाल लेंगे। करी पत्ता का फ्लेवर हमारी इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। करी पत्ता और मिर्च को मैंने फ्राई कर लिया है। और अभी जो हमने आलू के लच्छों को सुखाया था ना, ये भी हल्के से ड्राई हो गया है। तो हाथ में जब आप इसे डालेंगे तो आपको हाथ में बिल्कुल भी नमी नहीं लगेगी, बिल्कुल से ड्राई है। हमारी जो हथेलियाँ बिल्कुल से ड्राई निकल रही है। बस इसी तरीके से हमें आलू के लच्छों को सुखाकर रेडी करना है। अब हम गरम गरम तेल में आलू के लच्छों को डालना है। दो मुट्ठी भरकर मैंने डाल दिया है और गैस की फ्लेम हमें हाई से थोड़ी कम करनी है। अब छलनी से इसी तरीके से चलाते हुए फ्राई कर लेना है। इसे हम तब तक फ्राई करेंगे आलू के लच्छों का कलर हल्का सा सुनहरा हो जाए, इसमें बढ़िया से क्रंच आ जाए, तब तक हमें इसे फ्राई करना है। साबूदाना से आपने बहुत सारी रेसिपी बनाई होगी, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा शानदार है। और अगर आपने इसे कभी भी ट्राई नहीं किया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इसको भी हमें निकालना है टिश्यू पेपर पर, जिससे कि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो टिश्यू पेपर पर ही आ जाएगा।
इसी तरह से हम सारे लच्छों को फ्राई कर लेंगे। बस आपको ध्यान यही रखना है कि इसका बढ़िया सा कलर आ जाना चाहिए और कलर एक जैसा आने के लिए छलनी को इस तरह से रोटेट करना है। इसको पकाने में भी आपको लगभग तीन से चार मिनट का समय लग जाएगा। सारे आलू के लच्छों को मैंने फ्राई कर लिया है। देखिए जो हमने साबूदाना फ्राई किए थे ना, उसमें अब बिल्कुल भी तेल नहीं है। देखिए सभी साबूदाना खिले खिले लग रहे हैं। अब इसमें से थोड़े से साबूदाना को मैं निकाल लूँगी, इसे हम दूसरी रेसिपी बनाऊँगी। अब इसे एक बड़े से बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इसी के साथ डाल देंगे जो हमने फ्राई किए थे आलू के लच्छों को। साथ ही डाल देंगे जो हमने मिर्च और करी पत्ता, काजू बादाम को फ्राई किया था, वो भी डाल देंगे। आप चाहे तो इसमें मूंगफली को भी रोस्ट करके डाल सकते हो। अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा सेंधा नमक भी डाल सकते हो। मैं इसे अभी ऐसे ही रख रही हूँ, जब खाएँगे तब उसमें अपने मनपसंद के मसाले डाल सकते हो। व्रत के लिए तो आप सेंधा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर का यूज़ करें। ये देखिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है। आप इसे लंबे समय के लिए आप इसे स्टोर करके रख सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अब हम व्रत के लिए दूसरी रेसिपी तैयार कर लेते हैं। थोड़े से मैंने लिया है फ्राई किए हुए साबूदाना और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़े से बारीक कटे हुए खीरे। इसके लिए आप व्रत में जो भी सब्जियां खाते हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हो। और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा टमाटर लिया है बारीक कटा हुआ और थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, साथ ही डाल देंगे थोड़ा सा सेंधा नमक और आधा नींबू का रस डाल देंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपने मखाने की बेल खाई है, मुरमुरे की बेल खाई है, लेकिन साबूदाना की बेल अभी तक नहीं खाई होगी। और आप इस तरीके से चटपटी सी साबूदाना की भेल व्रत के लिए बनाकर तैयार कर सकते हो। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की साबूदाना की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और फिर मिलती हूँ एक और ऐसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.